पाँच सौ D P I, एक हजार D P I, डेढ़ हजार D P I.
गजब आदमी है यार।
तुम लोग यूट्यूब में ऐसे बहुत सारे फ्री फायर के मॉन्टाजेस वीडियोस देखे होंगे जहां पर कुछ फ्री फायर के प्राणी बहुत ही ज्यादा मात्रा में डी पी आई लगाकर गेम प्ले करता है और हाँ भाई बड़े ही खतरनाक हेडशॉट भी मारता है।
अच्छा लगता है मुझे, बहुत मजा आता है।
अब ऐसे में हर किसी के मन में एक सवाल आता है, क्या ज्यादा डी पी आई लगाने से ज्यादा हेडशॉट लगता है?
हमको नहीं पता।
और इसी सवाल का जवाब ढूंढने तुम्हारा भाई निकल पड़ा।
अच्छा
भाई मैंने तुम्हारा वीडियो देखा डेढ़ हजार डी पी आई वाला, तो मेरे को बताओ इतना खतरनाक तुम डी पी आई का दुरुपयोग कैसे कर लेते हो?
जलवा है हमारा छोटू।
सही में काम करता है क्या डी पी आई?
हाँ छोटू, एक काम कर, डिस्कॉर्ड में आ, दिखाता हूँ। तो देख, ये है मेरा बिना डी पी आई वाली गेम प्ले।
हाँ एकदम खतरनाक गेम प्ले है।
टाटा।
और अब देख, ये है डेढ़ हजार डी पी आई वाली गेम प्ले।
अरे
क्यों हिला डाला ना?
पूरी जिंदगी बदल दिया गेम प्ले की, तुम ही खेल रहे हो क्या?
मैं क्या, कस्टम भी वही है, बस डी पी आई बढ़ा लिया मैंने।
तो दोस्तों आज मैं ट्राई करने जा रहा हूँ डेढ़ हजार डी पी आई। अब मैं अपने दुश्मनों को दिखाऊंगा उसकी असली औकात। सीना चौड़ा करके बोल तो दिया था मैंने, बट डी पी आई लगाने से मेरी फट रही थी, परंतु फाइनली मैंने लगाया।
खत्म।
सो, अभी मेरा फोन है डेढ़ हजार डी पी आई में। कसम से बता रहा भाई, इतना ज्यादा सेंसिटिविटी मैंने जिंदगी में कभी अनुभव नहीं किया। तो क्या हेडशॉट में कोई इंप्रूवमेंट आता है? मार के देखते हैं। अरे अरे रे, एकदम कम ट्रैक कर रहे फिर भी हेडशॉट लग रहा सारे के सारे। अबे भाई ये रिजल्ट बहुत शॉकिंग है यार। सो, ओके भाई लोग, ये तो प्रूफ हो चुका था कि ज्यादा डी पी आई का मतलब होता है ज्यादा हेडशॉट। सो कंक्लूजन यही निकलता है, अब से तुम लोग जब भी गेम में जाना, गेम में जाने से पहले डी पी आई के अमाउंट को जरूर मत बढ़ाना।
क्या?
जी बिल्कुल मत बढ़ाना, क्योंकि बढ़ाने से पहले ये वाली वीडियो देखना बहुत जरूरी है। सो वीडियो में बने रहना।
I am not interested यार, मुझे सुनना ही नहीं है।
तो भाई लोग लेजेंडरी I P L दो हज़ार चौबीस पहले से ही शुरू हो चुका है यार, और काफी बंदे पहले मैच से ही काफी पैसे कमा रहा है। और इसके लिए मैं सजेस्ट करता हूँ वन एक्स बेट का, जो देता है reliable service with international licence. और यहाँ पर सब कुछ है भाई, betting line, interface, withdrawal of fund, सब कुछ। यहाँ तुम लोग मैचेस की स्कोर प्रिडिक्ट कर सकते हो और जीत सकते हो रियल मनी। और हाँ, सिर्फ तुम लोग I P L में बेट लगाकर ड्रॉ में पार्टिसिपेंट बन सकते हो और जीत सकते हो कूल प्राइजेस, जो वन एक्स टीम ने प्रिपेयर किया है प्लेयर्स के लिए, like Samsung Galaxy S twenty three Ultra, iPhone fifteen Pro Max और mainly Neon E V Prime X M car. सोचो ये सर्विस कितना कूल है। मेरा प्रोमो कोड यूज करना रजिस्ट्रेशन करते वक्त, जिससे तुमको मिलेगा forty two thousand nine hundred rupees का बोनस। लिंक पिन कमेंट में है।
सर्वप्रथम समझो डीपीआई होता क्या है।
डीपीआई एक छवि के भौतिक बिंदु घनत्व को संदर्भित करता है जब इसे वास्तविक भौतिक इकाई के रूप में पुनः प्रस्तुत किया जाता है।
अरे कहना क्या चाहते हो?
साधारण शब्दों में समझो, डीपीआई जितना ज्यादा बढ़ाओगे तुम्हारा संवेदनशीलता भी उतना ही ज्यादा बढ़ेगा। संवेदनशीलता अर्थात
सेंसिटिविटी।
तो गजब आदमी है यार।
मतलब फ्री फायर हंड्रेड सेंसिटिविटी देता है, तुम इसको डीपीआई लगाकर उससे भी ज्यादा बढ़ा सकते हो। प्रूफ के लिए यहाँ पर देखो, मैंने डीपीआई नहीं बढ़ाया है, फोन है अभी नॉर्मल डीपीआई में।
अच्छा अच्छा।
अब अगर मैं एनिमी के हेड पे एम रख के यहाँ से लेके यहाँ तक स्क्रीन को रोटेट करता हूँ तो देखो मिनिमम मुझे चार के आसपास रोटेशन मिलता है।
Yeah yeah yeah.
और वहीं पे अगर मैं डीपीआई को बढ़ा के सात आठ सौ के बीच करता हूँ और मैं फिर से अगर स्क्रीन को रोटेट करूँ तो यहाँ पर मुझे minimum eight to nine times का रोटेशन मिलता है। जी बिल्कुल भाई, सेंसिटिविटी बहुत ज्यादा बढ़ जाता है।
Yeah yeah yeah.
और नो डाउट सेंसिटिविटी बढ़ने की वजह से हेडशॉट भी बहुत इजीली कनेक्ट होता है। और इसी चीज का दुरुपयोग करता है बहुत सारे फ्री फायर के प्लेयर्स, चाहे तुम ले लो व्हाइट एफ एफ को या फिर ले लो एक्स प्रोड एफ एफ को, हर एक प्लेयर डीपीआई का उपयोग करता है।
शौक है बचपन से।
ओवरऑल हमें ये तो समझ आ गया कि ज्यादा डीपीआई से ज्यादा हेडशॉट लगता है। और ऐसे ही तुम्हारा भाई बहुत ही different different D P I numbers use करके गेम प्ले किया और इन कुछ दिनों में मैंने जो अनुभव किया अभी उसी को शेयर करने वाला हूँ।
Nice.
सो, सबसे पहला चीज जो मैंने नोटिस किया वो है किंग ऑफ ग्लू वॉल। तुम लोग अगर मल्टीपल ग्लू वॉल यूज करके कस्टम्स खेलते हो तो भाई मेरा मानो डीपीआई तुम्हारे गेम प्ले में जान डाल सकता है, तुम्हारे गेम प्ले को चेंज करके रख देगा।
खाओ माँ कसम।
नॉर्मल डीपीआई डिफॉल्ट डीपीआई में कुछ ऐसे ग्लू वॉल लगता है क्योंकि बस हमारा हंड्रेड सेंसी होता है जिससे हम स्क्रीन को ज्यादा रोटेट नहीं कर पाते और रिजल्ट में कुछ ऐसे ग्लू वॉल लगता है।
मत करो, रहने दो।
और ये देखो भाई लोग डीपीआई वाली ग्लू वॉल, जब मैंने डीपीआई को मिनिमम छह सौ के आसपास रखा था, रिजल्ट में बहुत डिफरेंस है भाई। नेक्स्ट जो मैंने अनुभव किया जो कि है एक्सट्रीम लेवल हेडशॉट। देखो वन शॉट या हेडशॉट तो हर कोई मारते हो, but DPI से ना उसका लेवल और ज्यादा खतरनाक हो जाता है।
Yeah yeah
लाइक like मैंने नोटिस किया ऐसे ऐसे कंडीशन में हेडशॉट कनेक्ट हो रहे थे जो नॉर्मली बहुत कम कनेक्ट होता है।
अरे पक्का हैक लगा के आए हो आज।
नेक्स्ट मैंने नोटिस किया ओनली रेड नंबर। साधारण गेम प्ले में ड्रैग करने पर थोड़ा बॉडी डैमेज आता है, थोड़ा रेड डैमेज आता है, मतलब एक मिक्सचर आता है।
ये भगवान क्या जुल्म है।
बट जब मैंने डीपीआई को इंक्रीज किया तब ओनली रेड डैमेज कनेक्ट हो रहे थे। या तो गोली सीधा हेड पर जा रही थी या फिर हेड के ऊपर जा रही थी।
वाह।
ओ हो हो, कहाँ खो रहे हो, वेट वेट वेट, इतना खुश होने की भी जरूरत नहीं है। बुरी बातें भी जान लो जो मैंने डीपीआई लगाने के दौरान अनुभव किया।
अच्छा अच्छा अच्छा।
पहली चीज तो है भाई नशा। अगर तुम लोग रेगुलर बेसिस पर डीपीआई लगाना शुरू कर दोगे तो एक टाइम पे ऐसा आएगा जब तुमको विदाउट डीपीआई वाली सेंसिटिविटी पसंद ही नहीं आएगी और ऐसे में तुम लोग without DPI game play कर ही नहीं पाओगे।
खत्म।
अगला चीज, लगाना हटाना। जब भी गेम में जाना होता है या फिर कस्टम में जाना होता है उससे पहले डीपीआई लगानी होती है, फिर गेम को रीस्टार्ट करके आना पड़ता है, फिर जब गेम कंप्लीट हो जाए फिर डीपीआई को हटाना पड़ता है, और फिर जब गेम खेलने जाओ फिर डीपीआई।
समझ गए भाई।
हाँ मतलब ये ना एक अनोइंग चीज है, सभी को पसंद नहीं आएगा। नेक्स्ट चीज है स्मॉल लेआउट। जब भी डीपीआई की मात्रा को बढ़ाओगे फोन की लेआउट बहुत स्मॉल हो जाती है, बहुत छोटा छोटा हो जाता है भाई, सही से टच ही नहीं कर पाओगे। और ऐसे में जब भी तुम लोग गेम खेलोगे, अगर गेम के दौरान कोई काम आ गया तो सबसे पहले तो भाई डीपीआई को हटाना पड़ेगा, क्योंकि उसके बिना फोन को चलाना बहुत टफ हो जाती है।
ये बड़ी अच्छी बात कही आप।
अब लास्ट और सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो कि है फोन डैमेज। अब देखो इस चीज की तो मुझे सही से कोई प्रूफ नहीं मिला, क्योंकि मैंने बस डीपीआई इस वीडियो को बनाने के लिए ही लगाया है, सो मुझे भी सही से आंसर नहीं पता फोन खराब होता है या नहीं। बट जितना मेरा अनुभव कहता है, तुम लोग अगर बस डीपीआई गेम खेलने के लिए यूज करोगे तो तुम्हारा फोन बिल्कुल भी डैमेज नहीं होगा। ओवरऑल जो भी हो, मैंने इस वीडियो के लिए डीपीआई यूज किया और मैं यही बोलना चाहता हूँ भाई, ओवरऑल एट the and में यही बोलूंगा कि हाँ सही में डीपीआई लगाने से हेडशॉट कनेक्ट होता है, मतलब मजा आ जाता है डीपीआई लगाकर खेलने में।
मजा आया।
और हाँ हेडशॉट मूवमेंट सभी चीजों में इंप्रूवमेंट आती है। सो अब से तुम लोग जब भी गेम में जाओगे जरूर से एक बार डीपीआई लगा लेना। देखना डीपीआई लगाकर जैसे ही तुम लोग किसी बंदे को मारोगे सारे के सारे रेड डैमेज बिल्कुल कनेक्ट नहीं होगा नहीं होगा क्योंकि हेडशॉट मारने के लिए चाहिए होता है एक्सपीरियंस और प्रैक्टिस। डीपीआई बस मदद करता है हेडशॉट मारने में, बट अगर तुमको हेडशॉट मारनी ही नहीं आती तो डीपीआई भी कुछ नहीं कर सकता। तो उसके लिए कर सकता है ये वाली डार्क टिप्स नामक चैनल, तुम लोग सब्सक्राइब कर लेना क्योंकि इस चैनल पर इसी प्रकार की टिप्स एंड ट्रिक्स वीडियोस आती रहती है। तो मेरे सारे भाई लोग चलो अभी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर तुमको वीडियो पसंद आई है, कुछ जानने को मिला है तो वीडियो को लाइक कर देना और हाँ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। तो चलो भाई लोग मिलते हैं, Radhe Radhe.